सो वेलकम बैक बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे किसी क्वाड्रिलेटरल को आप पैरेललोग्राम प्रूफ कर सकते हैं। जी हाँ बच्चों, क्लास नाइन्थ Quadrilaterals चैप्टर में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोग को मिलने वाले हैं जिसमें किसी गिवन क्वाड्रिलेटरल को आपको पैरेललोग्राम प्रूफ करना हो। यही नहीं बच्चों, अगर किसी क्वाड्रिलेटरल को स्क्वायर प्रूफ करना हो, किसी क्वाड्रिलेटरल को रोम्बस प्रूफ करना हो, किसी क्वाड्रिलेटरल को रेक्टेंगल प्रूफ करना हो, कोई भी क्वाड्रिलेटरल को रेक्टेंगल प्रूफ करना हो, चाहे स्क्वायर प्रूफ करना हो, चाहे रोम्बस प्रूफ करना हो, ये प्रूफ करने के लिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो उसे पैरेललोग्राम प्रूफ करना ही पड़ता है। इसलिए इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि कैसे किसी क्वाड्रिलेटरल को आप पैरेललोग्राम प्रूफ करेंगे। तो अगर किसी क्वाड्रिलेटरल को आपको पैरेललोग्राम प्रूफ करना है बच्चों, तो कुछ प्रॉपर्टी का आप लोगों को पता होना बहुत जरूरी है और उसी प्रॉपर्टी के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी बच्चों जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, और ये पैरेललोग्राम का डेफिनेशन भी है। पहला प्रॉपर्टी ये है बच्चों, opposite sides are parallel. Opposite sides are parallel. अगर आपको किसी क्वाड्रिलेटरल को पैरेललोग्राम प्रूफ करना है तो सिंपली अगर आपको कोई क्वाड्रिलेटरल दिया है, let us suppose मैंने क्वाड्रिलेटरल कुछ इस प्रकार से बना लिया, ये एक क्वाड्रिलेटरल है और इस क्वाड्रिलेटरल का मैंने नाम दिया ए बी सी डी। आप सोच रहे होंगे बच्चों कि मैंने क्वाड्रिलेटरल नहीं, मैंने पैरेललोग्राम बनाया। जी हाँ, अगर मुझे पैरेललोग्राम प्रूव करना होगा तो मैं पैरेललोग्राम ही बनाऊंगा ना। पैरेललोग्राम एक क्वाड्रिलेटरल होता है तो आप पैरेललोग्राम बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। हमने इसे पैरेललोग्राम माना नहीं है, लेकिन अपन बनाए हैं। तो अगर मान लीजिए ये क्वाड्रिलेटरल गिवन है और इस क्वाड्रिलेटरल में आपने एनी how A B को पैरेलल प्रूव कर दिया सी डी से, दूसरा ए डी को पैरेलल प्रूफ कर दिया बी सी के या सी बी के। अगर आपने दोनों पेयर को अपोजिट पैरेलल प्रूफ कर दिया, दोनों पेयर को, एक नहीं, अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, यानी कि किसी भी क्वाड्रिलेटरल के अगर अपोजिट साइड्स के जो पेयर हैं वो पैरेलल हो गए तो वो क्या बन जाएगा, पैरेललोग्राम बन जाएगा। तो ये पहला काम आप कर सकते हैं, अपोजिट साइड्स को क्या प्रूफ कर दे, पैरेलल प्रूफ कर दे। खाली अपोजिट साइड नहीं, पेयर ऑफ अपोजिट साइड बोलेंगे अपन, ठीक है, पेयर ऑफ अपोजिट साइड, यानी दोनों के दोनों पेयर को, दोनों के दोनों पेयर को आपको पैरेलल प्रूफ कर देना। ये पहला काम है आपका, ये काम हो सकेगा तो कर लीजिए।
दूसरा काम आप क्या कर सकते हैं, दूसरा काम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये मैक्सिमम बच्चों लोगों को पता ही नहीं होता। If any one pair, if any one pair of opposite side, कोई भी एक पेयर, मैंने इससे पहले वाले में बताया था कि दोनों के दोनों होने चाहिए, लेकिन मैं अब बोल रहा हूं कोई भी एक पेयर को, if any one pair of opposite sides are parallel and equal, यानी कि अगर आपने ए बी को पैरेलल प्रूव कर दिया सी डी के और साथ ही साथ आपने ए बी को बराबर भी प्रूव कर दिया सी डी के, ये दो काम अगर आपने कर लिया तो भी गिवन क्वाड्रिलेटरल कैसा हो जाएगा, parallelogram हो जाएगा। यानी वो क्वाड्रिलेटरल जिसके एक pair of opposite sides parallel हो, साथ ही साथ वो दोनों आपस में बराबर भी हो जाए तो भी वो parallelogram बन जाता है बच्चों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं आप लोगों को बिल्कुल से याद होनी चाहिए। तीसरी बात, थर्ड, तीसरी बात है बच्चों, if diagonal bisect each other, if diagonal bisect each other, diagonal bisect each other, अगर डायगोनल बाइसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, जैसे अपन एक काम करते हैं, अपन इसमें डायगोनल बना लेते हैं एक, देखिए इस क्वाड्रिलेटरल में मैं एक डायगोनल बना रहा हूं ए सी और दूसरा डायगोनल है B D. Let us suppose ये ओ पर मीट कर रहे हैं, कहां पर मीट कर रहे हैं, ओ पर, इसका नाम मैं ओ दे दिया। अगर आपने ओ ए को ओ सी के बराबर प्रूफ कर दिया, ओ ए को ओ सी के बराबर प्रूफ कर दिया और ओ बी को ओ डी के बराबर, दोनों काम ना एक काम से काम नहीं बनेगा, दोनों काम करना पड़ेगा। ओ ए बराबर ओ सी और ओ बी बराबर ओ डी, अगर आपने ये प्रूफ कर दिया तो भी parallelogram बन जाएगा भाई। चौथा प्रॉपर्टी देखेंगे ध्यान से, चौथा अपोजिट साइड, सिर्फ अपोजिट साइड नहीं लिखेंगे, pair of opposite side, pair of opposite side. जब भी मैं पेयर लिखता हूं उसका मतलब दोनों के दोनों के बारे में बात कर रहा हूं। Pair of each pair, each pair of opposite side, opposite sides are equal. अगर पेयर ऑफ अपोजिट साइड को यानी ए बी को अगर आपने बराबर प्रूफ कर दिया सी डी के, साथ ही साथ बी सी को अगर आपने बराबर प्रूफ कर दिया ए डी के, तो भी parallelogram बन जाएगा। ये हमारा चौथा कंडीशन था। और पांचवा और लास्ट कंडीशन बता रहा हूं बच्चों, बहुत ध्यान से सुनेंगे।
Pair of opposite angle, pair of opposite angle, opposite angle बोले तो ये एंगल ए का अपोजिट है एंगल सी, तो अगर आपने एंगल ए को एंगल सी के बराबर प्रूफ कर दिया और एंगल बी को एंगल डी के बराबर प्रूफ कर दिया, दोनों का दोनों काम, तो भी क्या बन जाएगा, ये parallelogram बन जाएगा। तो parallelogram जब भी प्रूफ करना हो बच्चों तो आपको खोजना है, क्या खोजना है कि कहीं उनके pair of opposite side parallel तो नहीं है, अगर पैरेलल है तो वो parallelogram बन जाएंगे। कहीं उनके अपोजिट साइड एक पेयर, एक पेयर अपोजिट साइड का पैरेलल और इक्वल तो नहीं है, तो भी फिर parallelogram बन जाएगा अगर ये है तो। या फिर दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट तो नहीं कर रहे हैं, अगर बाइसेक्ट कर रहे हैं तो भी parallelogram बन जाएगा। चौथा काम, अगर आप पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स अगर बराबर हैं, यानी ए बी बराबर है सी डी के और ए डी बराबर है बी सी के, दोनों काम, तो भी ये parallelogram बन जाएगा। और अगर पेयर ऑफ अपोजिट एंगल्स अगर बराबर है तो भी ये parallelogram बन जाएगा। इसको याद भी रखना है बच्चों, क्योंकि अगर आपको parallelogram प्रूफ करने के लिए बोला गया हो तो क्वेश्चन में कहीं ना कहीं पर यह हिंट दे दिया होता है, जिसमें अपने को सीधा सीधा पता चल जाता है कि एक parallelogram है। देखिए कभी कभी क्या होता है कि आपको रेक्टेंगल प्रूफ करना होता है। अब रेक्टेंगल प्रूफ करने के लिए भाई पहले तो parallelogram प्रूफ करना पड़ेगा, तो parallelogram पहले प्रूफ करना पड़ेगा। इसलिए ये पांचों में पांच प्रॉपर्टी को कोई खोज लीजिए। अगर क्वेश्चन में आपके दिया हुआ है तो पहले आप उसे खोजिए कि ये प्रॉपर्टी तो कहीं नहीं दिया है, तो एक काम आपका हो जाएगा कि ये parallelogram बन जाएगा। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे किसी quadrilateral को रेक्टेंगल प्रूफ करना है। ओके, इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.